मेहुल अपनी चच पर हवा का आनद ले रहा था स्री थोमस ने एक पार्टी रखी हुई थी जिसकी बहुत देश आवाज आ रही थी इसलिए मेहुल अपने घर वापस चला जाता है और सो जाता है अगे दिन मेहुल जब उठता है तो उसको पता लगता है कि मिस्टर थोमस की किती ने अत्या कर दिया है वा स्री थोमस के घर जाता है और उन्हें पर्स पर पाया अप मरा हुआ पाता है घर में एक सारा सामाने दरवदर पड़ा हुआ था ऐसा लग रहा था कि मिस्टर थोमस और मडर करने वाले के भी इस हाता पाई हुई हो थोमस का अपने अत्यारे से जबरा हुआ हो कल रात पाठी में आए हुए सबी लोगों को बलाता है और उन्हें पूच्टाच करता है तबी उन्हें से ही ने कहा इस तरी थोमस में कर रात बहुत सारी सराप पीगी थी और सबी के साथ काफी लडाई और दादी दलोज हुई इसलिए सबी लोग उनकी पाठी को छोड़ कर अपने अपने घर चले गए थे हमने उनकी अत्या नहीं गी है लेकिन इन तीनों में से एद जोट बोल रहा था क्या परमान लगा सकते हैं कि कौन जोट बोल रहा है बताओ बताओ तो ही मेहल को ध्यान आता है कि उसने जोट जिस दिन ठॉमस के घर आया हुआ था तो वहाँ पर उसकी दीवाल पर कुछ खुण लगा हुआ था और जो उसके तीजरा व्यक्ति जो बुलाया था उसके सर पर भी चोट लगे हुए थी और खुण निकल रहा था तो उसने दोनों का सेंपल चेक किया और उससे पता लगता है कि तीजरे व्यक्ति ने खुमस का फून किया है वहाँ उसे तुरंट गिरफ्तार कर लेता है यह दोस्तों आगे बढ़ते हैं नेहूल अपने सहर से बाहर गारी चला रहा था वहर तहीं जा रहा था तबी उसे रास्ते में सड़के किनारे फुटपाथ पर एक आदमी देहोशी की आवस्था में पड़ा हुआ दिखाई देता है वह अपनी कार्श करकर उस आदमी के पास आता है और उसकी जमच करने लगता है कि वह जिंदा है या अम्रत है वह देखता है कि उस आदमी के हाथ में एक लाल करण का ग्लाप्स है और वह सोचने लगता है कि यह आदमी यहां कैसे आया और उसे कौन लाया यहां पर लेकिन तभी वहां मेहुल वहां पास के एक तोल बूत में जाता है और वहां के CCTV पोटोई को चेक करवाता है और उसमें उसे में पाया कि एक सड़क से तीन कारे निकली हैं अभी तक और मेहुल यह जानकर उन तीनों कारों को वापस बलाता है और उनसे तोल बूत पर लोटने के लिए कहता है वहां अन्द से बारी बारी से सभी कारों की जात करता है उसको पहली कारमे है पुछ खाने पीने की गॉर्ट बैग, बुक्स, बैग, टौपी यह चीज़न दिखाई देती हैं और उसको दूसरी कारमे बैग, सूज, कैप यहीं लादी सारी चीज़न दिखाई देती है बताएए उसने तिनों को चेल कर लिया बच्छानु कैसे बता है तुब ct चलिए मैं आपको बताता हूं रेको 5 वहाँ दूसरी कार वाले को पकड़ेगा तो कि दूसरी कार को करीब से देखें उसके अंदर उसमें वही लाल दस्ताना देखा जो वहाँ रख पड़े हुए एक आदमी के एक हास में था उसलिए उसमें जिसा आदमी ने पहना हुआ था उसने उस्यक्ति देखत्या कर दी और उसके च्रक पर फेक दिया और उसके एक लब्स ले आया इसका मतलब यही कार वुने वाले ने उसकी अद्धिया दी है चलो चलो इसके में और उनका परिवार समद्री तक पर पिखनी बनाने के लिए आयोए से और मज़ेदारी से अपना समय में ता रहे थे लेकिन तभी उनकी खेलते समय उनकी के पेड़ों के पीछे चली आती है और जाड़ियों में छुब जाती है से चिम का चोटा बेटा गेंड की तलास में जाता है और इदर उदर ढूमने लगता है तभी पीछे से आकर गिजी ने चिम के लड़की चोटे बेटे का अपरान कर दिया जब उनका पिटा काफी देश के बाद वापस नहीं आया तो उसका भाई और माता पिता दोनों ने उसको कोई दिना सुरू कर दिया इतनी मेही मेहुल वहाँ पर आ जाता है और उनसे पुछता है कि क्या हुआ तो उसको वह सारी बताते हैं उनके मेहुल ने भी लड़के की तलास करना सुरू करती है वाई एक आदमी के पास आया जिसने कहा कि वह सुएसे यहां है और उसके कुछ भी पास पता नहीं है इस बारे में कि उसका लड़का कहा गया लेकिन तभी मेहुल की नजर दूसरे आदमी पर कहुचती है और कि उसका लड़का कहा गया कि वह समुद्र तटपर पहुचा और कुछ भी नहीं जानता है वह बस अभी अभी यहां पर आया हुआ है बताएए भाई इन कीम में से किसने तिम के बेटे का परण किया है बताएए बताएए कहां ज़रूर बताएए चले मैं आपको बताता हूँ मिस्टर टिम और उनका परिवार सभी एक ही खरेगी तो भी पहने हुए थे और इसमें अपरण किया था वह भी उसमें से एक रंकी टोपी पहना था इसका मतलब है कि अपरणबा करने वाले ने इस लड़के की तो पहनी हुई है इसे तीसरे नम्मर के व्यक्ति ने टिम के लड़के का पररण किया है तर्वार दोस्तों आपका सब्सक्राइब करने में क्या जाता है कुछ नी जाता ना फिर करो ना यार बेल आइकन दबाओ यार लाइक करो वीडियो को चैनल सब्सक्राइब खरो यार झाल झाल झाल